मेरे पूज्य गुरुदेव परमहंस योगानंद जी के द्वारा उपवास के भौतिक और आध्यात्मिक फायदे, ये टॉपिक सेल्फ रियलाइजेशन फेलोशिप अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया में नौ मार्च उन्नीस सौ उनतालीस को दिया गया था। उपवास के भौतिक और आध्यात्मिक फायदे। उपवास के भौतिक परिणाम और आध्यात्मिक अनुभव अद्भुत हैं। जैसे ही शरीर स्वयं स्थूल आदतों से मुक्त हो जाता है, भीतर की आत्मा शरीर की मांगों से अलग हो जाती है। मैंने अभी अभी डाइटिंग और उपवास करके अपना तीसवां दिन बिताया है और यह इतना स्वाभाविक लगता है मानो मैंने कुछ भी खाया ही न हो। तुम सब जो समर्थ हो तीन दिन का उपवास करो, कम से कम तीन दिन की fasting रखो, यदि संभव हो तो अधिक समय तक भी रखो। आपको पता चलना शुरू हो जाएगा कि आप भोजन के बिना रह सकते हैं। शरीर में दर्द या पीड़ा यह संकेत देती है कि उसकी मशीनरी में कुछ गड़बड़ हो रही है, मरम्मत की आवश्यकता है। सोचिए, आप कितनी कर्तव्यनिष्ठा से अपने ऑटो को, अपनी कारों को साफ और अच्छी मरम्मत में रखते हैं। फिर भी कार से कहीं अधिक जटिल मानवीय शरीर है और प्रभु चाहते हैं कि आप इसे साफ और अच्छे क्रम में रखें, साथ ही साथ उस पर अधिक निर्भर रहें और ना भी रहें। अच्छे स्वास्थ्य का रहस्य केवल रसायनों से नहीं छिपा है। व्यक्ति को अपने भीतर ईश्वर की ऊर्जा पर और भी अधिक भरोसा करना चाहिए। हमारे शरीर के भीतर यह जीवन शक्ति वास्तव में जीवन का स्रोत है, सोर्स है। यह एक चेतन शक्ति है, अंगों का निर्माता और उसकी जीवन शक्ति का आपूर्तिकर्ता भी है। आमतौर पर जीवन शक्ति लगातार मन की शक्ति और भोजन से मजबूत होती है, लेकिन अगर इसका बहुत अधिक दुरुपयोग किया गया है तो यह हार मान लेता है और आगे काम करने से इनकार कर देता है। उदाहरण के लिए, इसकी शक्ति आंखों में धुंधली हो सकती है और फिर आप ठीक से नहीं देख पाएंगे। कोई भी भोजन शक्ति नहीं देता, वायु का कोई भी परिवर्तन स्फूर्ति नहीं देता। जब शरीर का जीवन शक्ति क्षीण होने लगती है, जब शरीर की जीवन शक्ति क्षीण होने लगती है तो कोई भी चीज़ शरीर में ऊर्जा बहाल नहीं कर सकती। उपवास fasting अत्यधिक काम करने वाले अंगों और शारीरिक इंजन को आराम देता है और स्वयं जीवन शक्ति को भी अतिरिक्त कार्य करने से मुक्ति दिलाती है। जब आप जीवन शक्ति को यह महसूस कराना बंद कर देते हैं कि उसे अपने अस्तित्व के लिए बाहरी स्रोतों यानी कि सोर्सेज पर, जैसे भोजन, पानी, ऑक्सीजन, धूप पर निर्भर रहना पड़ता है, तो वह स्वावलंबी स्वतंत्र हो जाती है।
साल के तीन सौ पैंसठ दिन ज़रूरत से ज़्यादा खाना कई तरह की बीमारियों को जन्म देता है। खाने में अविचल नियमितता यानी कि लगातार खाना, चाहे सिस्टम को वास्तव में भोजन की आवश्यकता हो या नहीं, फिर भी शरीर के लिए एक अभिशाप है। जितना अधिक आप तालू पर ध्यान केंद्रित करेंगे, आपको उतनी अधिक बीमारी होगी। जितना अधिक आप तालू, तालू मतलब जीभ, जीभ मतलब टेस्ट, जितना अधिक आप टेस्ट के लिए खाएंगे उतना ही अधिक आप बीमार होंगे। भोजन का आनंद लेना ठीक है, लेकिन उसका गुलाम बनना जीवन के लिए अभिशाप है, बुरा है। आपको प्रकृति को आपको नुकसान आप आपके द्वारा प्रकृति को आपको नुकसान क्यों पहुंचा पहुंचाने देना चाहिए? यानी कि लगातार खाने से अपने आप को क्यों बीमार करें? यदि आप शरीर से जुड़े नहीं हैं या भोजन से बंधे नहीं हैं तो प्रकृति आपको दंडित नहीं कर सकती। आपको यह पहचानना होगा कि जीवन शक्ति ही शरीर का निर्वाहक है। कट्टर हुए बिना मन पर सबसे अधिक जोर दें। उसकी शक्ति को अधिक से अधिक भरोसेमंद बनाने में बनाने के उद्देश्य से कार्य करें। यानी कि भोजन पर कम और मन की शक्ति जो जीवनी शक्ति है उस पर ज़्यादा से ज़्यादा निर्भर रहें। यदि आप अपने मन को अपने शरीर का गुलाम बनाने पर जोर देंगे तो मन बदला लेगा, यह अपनी शक्ति खो देगा, जिससे आपको अपनी मदद के लिए किसी व्यक्ति या किसी अन्य चीज़ पर निर्भर रहना पड़ेगा। और यदि रोगी का दिमाग इतना कमज़ोर हो गया हो कि रोग पुराना हो गया हो तो कोई भी डॉक्टर दवा या कोई भी डॉक्टर या दवा किसी रोगी की मदद नहीं कर सकती। तीन चौथाई इलाज दिमाग में है। भारत में हम सीखते हैं कि शरीर पर कैसे विजय प्राप्त की जाए ताकि व्यक्ति मन पर अधिक हद तक भरोसा कर सके। जो लोग स्वास्थ्य और उपचार के लिए लगातार भौतिक साधनों की ओर देखते हैं वे हमेशा उन पर निर्भर रहेंगे, लेकिन लेकिन मानसिक शक्ति श्रेष्ठ है। व्यक्ति को धीरे धीरे दिमाग का अधिक से अधिक उपयोग करना सीखना चाहिए। ऐसा करने से आपको एहसास होगा कि मन एक शानदार उपकरण है, आप जो आज्ञा देंगे वह करेगा। ये मैंने अपने जीवन में देखा है। एक दिन जब मैं व्याख्यान दे रहा था, बहुत गर्मी थी, मेरे चेहरे से पसीना बह रहा था, लेकिन मुझे अपना रुमाल नहीं मिल रहा था। एक पल के लिए मुझे समझ नहीं आया कि मैं क्या करूं। तब मैंने अपनी चेतना के कुटस्थ केंद्र तब मैंने अपनी चेतना को कुटस्थ केंद्र पर रखा। मतलब कुटस्थ केंद्र मतलब दोनों भौं के बीच में जो स्थान है वहाँ पर गुरुदेव ने अपने आप को फोकस किया पर रखा और अंदर से कहा, भगवान मेरा शरीर ठंडा है, भगवान मेरा शरीर ठंडा है। तुरंत सारा पसीना गायब हो गया और मेरे शरीर का यथासंभव मेरे शरीर में यथासंभव मुझे ठंडक महसूस हुई। इसलिए दिमाग पर अधिक निर्भर रहने का प्रयास करना अच्छा है। हालांकि आप शरीर को पूरी तरह से नकार नहीं सकते। यदि आपने वास्तव में ऐसा किया तो आप न तो न तो सोचेंगे, न खाएंगे, न ही हिलेंगे। कुछ लोग मुख्य रूप से स्वास्थ्य प्रदर्शित करने के लिए शरीर पर मन की शक्ति में रुचि रखते हैं, लेकिन स्वास्थ्य जीवन का उद्देश्य नहीं है। ईश्वर से जुड़ना ही जीवन का उद्देश्य है। आपको कुछ देर के लिए अच्छा महसूस हो सकता है, लेकिन एक समय ऐसा आता है जब कुछ भी फ़ायदा नहीं होता। तो फिर आपकी मदद कौन करेगा? सिर्फ ईश्वर। उपवास ईश्वर तक पहुंचने के महान तरीकों में से एक है। यह जीवन शक्ति को भोजन की दासता से मुक्त करता है। आपको दिखाता है कि यह ईश्वर ही हैं जो वास्तव में आपके शरीर में जीवन को बनाए रखते हैं। लेकिन शैतान यानी कि माया का प्रलोभन यह है कि जैसे ही मन भोजन के बारे में सोचता है, आप उसे खाना चाहते हैं। एक बार भारत में एक छोटे लड़के के रूप में मुझे सर्दी हो गई और मैं कुछ इमली खाना चाहता था जो सर्दी के लिए बहुत ख़राब मानी जाती है। मेरी बहन ने बहुत मना किया, लेकिन मेरी जिद के कारण वह अनिच्छा से मेरे लिए कुछ फल ले आई। मैंने एक टुकड़ा लिया, उसे चबाया और थूक दिया। मेरी इमली निगल मेरी इमली निगले बिना ही उसके स्वाद की इच्छा पूरी हो गई। चूँकि मनुष्य को अक्सर लालच की आदत हो जाती है, इसलिए यह उसके लिए दुर्भाग्यपूर्ण है कि भगवान ने शरीर को इस तरह से नहीं बनाया कि वह स्वाद की भावना का आनंद ले सके और हानिकारक हानिकारक अतिरिक्त या अस्वास्थ्यकर भोजन को पाचन और आत्मसात के अंगों से दूर जाने दे। आत्मनियंत्रण स्वास्थ्य और खुशी का सबसे पवित्र तरीका, लेकिन वास्तव में स्वास्थ्य और खुशी का एकमात्र तरीका और सबसे पवित्र तरीका आत्मनियंत्रण है। स्वयं का स्वामी बनना, ताकि आप अपनी इंद्रियों पर हावी न हो, आपके लिए सबसे बड़े आशीर्वादों में से एक है। यदि आप किसी वायरिंग सिस्टम पर बहुत अधिक बिजली डालते हैं तो वह जल जाता है, और हर बार जब आप अपने पाचन तंत्र पर बहुत अधिक भोजन भरते हैं तो जीवन शक्ति खत्म हो जाती है। जब आप अधिक भोजन खाने से बचते हैं और जब आप उपवास करते हैं तो जीवन शक्ति आराम करती है और रिचार्ज हो जाती है। यदि आपका ऑटो ठीक से काम नहीं कर रहा है तो आप उसे गैराज में भेज दें। यह कुछ समय तक बेहतर चलता है और फिर कुछ और गलत हो जाता है और आप इसे आगे की मरम्मत के लिए वापस भेज देते हैं। शरीर के लिए भी ऐसा ही किया जाना चाहिए। उपवास के शारीरिक प्रभाव उल्लेखनीय हैं। संतरे के रस पर तीन दिन का उपवास अस्थायी रूप से शरीर को मरम्मत करेगा।
संतरे के रस पर तीन दिन का उपवास, मतलब उपवास रखते हुए अगर आप संतरे का रस पीते हैं तो यह शरीर की मरम्मत करेगा, लेकिन एक लंबा उपवास इसे पूरी तरह से ठीक कर देगा। आपका शरीर स्टील की तरह मजबूत महसूस करेगा। लेकिन यदि आप स्थायी बदलाव चाहते हैं तो आपको हर समय यह भी देखना होगा कि आप अपने शरीर पर क्या और कितना भोजन लेते हैं। जाने व्रत रखने का सही तरीका। तरीका व्रत में आपको पता तरीका व्रत में आपको पता होना चाहिए कि क्या करना है। इसलिए तीन दिन से ज़्यादा लंबे व्रत के लिए उचित निगरानी ज़रूरी है। मैं किसी को यह सलाह नहीं देता कि वह अपना पहला फास्ट उपवास लंबा कर ले, क्योंकि इससे वह कमज़ोर हो जाएगा। प्रत्येक सप्ताह फल पर एक दिन का उपवास, मतलब एक वीक में कम से कम एक दिन फल के ऊपर निर्भर रहें, सिर्फ फल खाएं और और कुछ भी मत लें। और हर महीने संतरे के रस पर तीन दिन का उपवास, और महीने में एक बार जब आप हम उपवास रखते हैं तो हमें संतरे के जूस पर तीन दिन रहना चाहिए। खुद को उपवास के आदी बनाने के अच्छे तरीके हैं। रो रोज़ेदार को उन लोगों के लिए मानसिक रूप से तैयार रहना चाहिए जो तुरंत सहानुभूति जताना शुरू कर देंगे और उनसे कहेंगे अगर अगर वह नहीं खाएगा तो वह बीमार हो जाएगा और मर जाएगा। यह सच है कि लंबे उस उपवास पर आप पहले कुछ दिनों में कमजोरी महसूस कर सकते हैं, क्योंकि जीवन शक्ति भोजन पर निर्भरता की आदी हो चुकी है। लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे दिन बीतते हैं आपको कोई कमजोरी महसूस नहीं होगी। आपकी जीवन शक्ति और आत्मा भोजन से अलग हो जाती हैं। आप देखते हैं कि शरीर प्राण शक्ति से ही कायम है। मैं वह रहस्य मैं वह रहस्य जानता हूँ जिससे कोई उपवास कर सकता है और किसी फिर भी वजन कम नहीं हो सकता। जीवन शक्ति जब किसी के सचेत नियंत्रण में होती है तो उसका उपयोग मांस उतारने या शरीर को सामान्य वजन पर रखने के लिए किया जा सकता है। किसी भी तरह यह प्रभावी है। जब इस सिद्धांत को लागू किया जाता है तो शरीर का सामान्य तापमान कम नहीं होता, चाहे कोई कितना भी लंबा उपवास करे। मज्जा यानी कि ईश्वर का मुख से ऊर्जा खींचकर, मज्जा मतलब मेडुला, भ्रूमध्य केंद्र के ठीक पीछे का सेंटर, जहाँ पर रीढ़ की हड्डी ऊपर सिर के ऊपर और सिर आपस में मिलते हैं। मज्जा यानी कि ईश्वर का मुख यानी कि मेडुला से ऊर्जा खींचकर जीवन शक्ति बाहरी स्रोतों पर निर्भर निर्भर होने के बजाय अपनी जन्मजात पुनर्योजी शक्ति पर अधिक से अधिक भरोसा करना शुरू कर देती है। यहाँ पर गुरुजी कह रहे हैं कि एक विधि है जिसके द्वारा हम मेडुला यानी कि मेडुला सेंटर है जहाँ पे जहाँ पे जो भ्रूमध्य केंद्र है इसके ठीक पीछे सिर में यहाँ पर एक मेडुला सेंटर होता है जहाँ पर जीवनी शक्ति हमारे शरीर के अंदर उतरती है। तो गुरुजी Kriyayoga मेडिटेशन में समझाते हैं कि किस तरह से हमारा जीवन इसके ऊपर निर्भर है और किस तरह से हम अपने जीवन को, जीवनी शक्ति को उसके ऊपर सस्टेन रख सकते हैं बिना कुछ खाए पिए। इसके लिए आप Kriyayoga मेडिटेशन योगदा सत्संग सोसाइटी रांची से इस विधि को सीख सकते हैं। निलंबित सजीवता की उत्तम अवस्था में मनुष्य पाँच हज़ार वर्षों तक या अनंत काल तक दफनाए जा सकते हैं और जीवित रह सकते हैं। जीवन शाश्वत है। यह न तो सांस पर निर्भर करता है, न ही भोजन, न पानी, न धूप पर। हमेशा याद रखें कि आप अविनाशी आत्मा है। यही जी जीवन जीने का तरीका है। मृत्यु के बाद हमारी चेतना जीवित रहती है, लेकिन सामान्य व्यक्ति निरंतरता की भावना खो देता है और इसलिए सोचता है कि वह मर गया है। हम में से हर किसी को एक दिन मरना है, इसलिए मौत से डरने का कोई फ़ायदा नहीं। आप नींद में अपने शरीर की चेतना खोने की संभावना से दुखी महसूस नहीं करते हैं। आप नींद को आगे देखने की स्वतंत्रता की स्थिति के रूप में स्वीकार करते हैं। यानी कि जब हम नींद में होते हैं तो हमारा शरीर छूट जाता है। मृत्यु भी वैसी ही है, यह विश्राम की अवस्था है। इस जीवन से एक पेंशन है। मतलब जब हम गुजर जाते हैं, मर जाते हैं, शरीर छूट जाता है, तो ये गहरी नींद के अलावा और कुछ भी नहीं है। इसमें डरने की कोई बात नहीं है। जब मौत आए तो उस पर हंसो। मृत्यु केवल एक अनुभव है जिसके माध्यम से आपको एक महान सबक सीखना है। आप मर नहीं सकते। जब तुम्हें इसका एहसास अभी हो सकता है तो मृत्यु की प्रतीक्षा क्यों करें? आपको पहला सबक यह सीखना होगा कि जीवन भोजन पर निर्भर नहीं करता। उपवास करके आप इसे स्वयं सिद्ध कर सकते हैं। सभी परिस्थितियों में अच्छी तरह से कार्य करें। प्रत्येक व्यक्ति को अपनी मानसिक शक्ति विकसित करनी चाहिए ताकि वह सभी परिस्थितियों में अच्छी तरह से कार्य कर सके। नींद हो या न हो, भोजन हो या न हो, छुट्टी हो या न हो, नियमितता सराहनीय और आवश्यक है। हमें ईश्वर के नियमों का पालन करने के लिए नियमितता यानी कि कंटिन्यूटी की आदत डालनी चाहिए, लेकिन बिना दुष्प्रभाव के उस आदत से मन हटा हटा पाना गलत है। बच्चे की सभी बुनियादी आदतें तीन से सात साल की उम्र के बीच बनती है। अच्छा वातावरण उसके विश्वास को निर्देशित करने में मदद करेगा, लेकिन बच्चे को मुख्य प्रवृत्तियों को बदलने, यदि वांछित हो, अगर ज़रूरत है, के लिए विशेष प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है। भारत के रांची में अपने स्कूल में मैंने लड़कों को शरीर का कठोर प्रशिक्षण दिया।
वे अक्सर उपवास करते थे और फर्श पर कंबल पर सोते थे। कभी तकियों का उपयोग नहीं करने दिया। कभी कभी वे घंटों तक ध्यान करते थे। कठोर अनुशासन द्वारा बच्चों को शरीर के अत्याचार से मुक्त होने में मदद करना उन्हें आजीवन आशीर्वाद प्रदान करना है। एक स्कूली छात्र बिना पलके झपकाए बारह घंटे तक ध्यान में बैठा रहा। यदि आप में ऐसी शिष्टता होती तो आप कितने अधिक प्रसन्न होते, तुम्हें कितनी अधिक शांति मिलेगी। सबसे बड़ा प्रशिक्षण शरीर और मन और आत्मा के वैज्ञानिक संतुलित अनुशासन में निहित है और इसी में उपवास का मर्म निहित है। उपवास के पीछे, fasting के पीछे आध्यात्मिक विज्ञान, उपवास के पीछे एक महान आध्यात्मिक विज्ञान है। संत कहते हैं, हमें इस सच्चाई को याद रखना चाहिए, मनुष्य केवल मनुष्य केवल रोटी से जीवित नहीं रहेगा। दो चीज़ें आपको पृथ्वी से बांधती है, सांस और रोटी। हालांकि नींद में आप शांति में शांति से सांस और भोजन की किसी भी आवश्यकता से अनजान होते हैं। आपकी आत्मा देह चेतना से अलग है। जब आप सो रहे होते हैं तो आपकी आत्मा देह चेतना से यानी कि शरीर के होनेपन से अलग है। उपवास करने से मन भी उसी प्रकार प्रसन्न होता है। उपवास के माध्यम से अपने मन को अपनी शक्ति पर निर्भर रहने दें। जब वह शक्ति प्रकट होती है तो शरीर में भोज शरीर में जीवन शक्ति तेजी से प्रबल हो जाती है और शरीर के चारों ओर ब्रह्मांडीय ऊर्जा से मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी में मज्जा के माध्यम से यानी कि मेडुला से प्रवेश करने वाली शाश्वत ऊर्जा लगातार प्रवाहित होती रहती है, जो हमारे जीवन को सस्टेन करती है, मेंटेन करती है। शारीरिक भरण पोषण के बाहरी भौतिक स्रोतों यानी कि खाने पर निर्भरता से अलग होकर जीवन शक्ति देखती है जीवन शक्ति देखती है कि उसे भीतर से समर्थन मिल रहा है और आश्चर्य होता है कि ऐसा कैसे है। मन तब कहता है, जिन ठोस पदार्थों पर शरीर निर्भर था वे ऊर्जा के स्थूल संघनन से अधिक कुछ भी नहीं है। आप शुद्ध ऊर्जा हैं, आप शुद्ध चैतन्य हैं। फिर मन जीवन शक्ति की चेतना पर जो भी आदेश देगा वह उसी अनुसार प्रकट होगा। मन की शक्ति से कुछ भी किया जा सकता है। तो आप देख सकते हैं कि यह कहना कि आप भोजन के बिना नहीं रह सकते, मन और आपके भीतर की सर्वशक्तिमान जीवन शक्ति के साथ कितना न्याय है। अपने जीवन और शरीर को कष्टों के प्रति अभेद्य बनाएं। अपने आप पर विजय प्राप्त करो। लंबे उपवास से आपको एहसास होता है कि सब कुछ मन ही है। इस ब्रह्मांड में प्रत्येक शक्ति और वस्तु दिव्य मन का एक उत्पाद है, यानी कि परमात्मा के मन के द्वारा, विचारों के द्वारा ही सब कुछ बना है। उसी तरह जैसे सपने में आप जो भी चीज़ें देखते हैं वह आपके अपने दिमाग की रचनाएं हैं। चेतन स्तर पर जगे हुए भी यदि आपका मन यह विचार करता है कि उपवास से शरीर कमज़ोर हो जाएगा, वह कमज़ोर हो जाएगा। और यदि आप उपवास कर रहे हैं और क्षण भर के लिए सोचते हैं कि यह आपको कमज़ोर बना रहा है, तो शरीर वास्तव में कमज़ोरी महसूस करेगा। लेकिन अगर आप यह ठान लें कि शरीर मजबूत है तो उसे कोई कमज़ोरी महसूस नहीं होगी, बल्कि इससे बड़ी शक्ति महसूस होगी। अधिकांश लोग यह नहीं जानते क्योंकि उन्होंने कभी इसे आजमाया ही नहीं। जब तक आप इसे कार्यान्वित नहीं करेंगे तब तक मन आपका चमत्कार नहीं दिखाएगा, और यह तब तक काम नहीं करेगा जब तक आप भौतिक चीज़ों पर अधिक से अधिक निर्भर रहेंगे। इसलिए इसके चमत्कार सामान्य दृष्टि से छिपे रहते हैं। लेकिन जब उपवास के माध्यम से आप सीख जाते हैं कि मन पर कैसे निर्भर रहना है, तो यह हर चीज़ में काम करेगा, चाहे बीमारी पर विजय प्राप्त करना हो, चाहे समृद्धि पैदा करना हो, या जीवन के सर्वोच्च लक्ष्य ईश्वर को पाना या साकार करना हो। स्वयं शासित योगी, जिसका मन पूरी तरह से नियंत्रण में है, इस प्रकार अपनी आत्मा को आत्मा के साथ यानी कि परमात्मा के साथ निरंतर ध्यान में संलग्न करके मेरे अस्तित्व की शांति प्राप्त करता प्राप्त करता है, जिसका मतलब है अंतिम निर्वाण यानी कि मुक्ति। यह है भगवत गीता का संदेश।